Bihar DElEd परीक्षा फॉर्म ऑनलाइन किस तरह से भरा जाए, आज की इस video में आपको पूरा Step-by-step Process बताने वाला हूं। नमस्कार, मैं हरिशंकर, आप देख रहे हैं TRT Hindi YouTube channel. चलिए करते हैं video को स्टार्ट। जैसा कि बिहार में डीएलएड करने वाले सभी छात्रों के लिए एक सुनहरा मौका दिया गया है। बिहार सरकार ने टेंथ पास विद्यार्थी और प्लस जो ट्वेल्थ में अभी अपेयरिंग है और जो विद्यार्थी ट्वेल्थ पास कर चुके हैं, ये सारे विद्यार्थी डीएलएड के लिए परीक्षा form, application form online submit कर सकते हैं। सबमिट करने का प्रोसेस जानने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है कि अपने मोबाइल या कंप्यूटर में D El Ed Bihar dot com website को विजिट कर लेनी है, जो कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा जारी किया गया है। अब यहाँ पर देख लीजिए, आपको परीक्षा फॉर्म फिल करने के लिए सबसे पहले न्यू कैंडिडेट के अंदर जो रजिस्टर न्यू कैंडिडेट का ऑप्शन आता है, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने में साइन अप का एक फॉर्म ओपन हो जाएगा। सबसे पहले आपको अपना पूरा नाम टाइप करना है। नाम आप वही टाइप करें जो नाम आपके मार्कशीट पे हो। नाम टाइप करने के बाद एक बार फिर से आपको कंफर्म नेम में अपना नाम टाइप करना है। इसके बाद आपको अपना एक ईमेल आईडी दर्ज कर देना है। ईमेल आईडी दर्ज करने के बाद आप अपना मोबाइल नंबर दर्ज करेंगे और पासवर्ड बना लेंगे। पासवर्ड में आप number, capital letter, small letter और सिंबल का प्रयोग कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे मैंने एक पासवर्ड बनाया A J A Y at the rate seven nine seven nine. इसमें आप देख सकते हैं कि पहला लेटर कैपिटल है, बाकी स्मॉल है, सिंबल है और नंबर, इसका भी मैंने प्रयोग किया हुआ है। इसके बाद सेम पासवर्ड को आप कंफर्म पासवर्ड पर दर्ज करेंगे और रजिस्टर पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप रजिस्टर पर क्लिक करेंगे, आपके द्वारा डाले गए मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगी और ओटीपी आपको दर्ज करके रजिस्टर पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप साइन अप हो जाएंगे तो यहाँ पे आपको साइन इन करने का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे आपको आपका मोबाइल नंबर, पासवर्ड डाल देना है और लॉगिन पर क्लिक कर देना है। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सबसे पहले अपने डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करना है। लिस्ट में आपको बिहार के तमाम डिस्ट्रिक्ट का ऑप्शन मिल जाता है, आप अपने डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करेंगे। नेशनलिटी आपका सिलेक्ट रहेगा, नेम आपका पहले से दर्ज रहेगा। अब आपको मदर्स नेम में अपनी माँ का नाम लिखना है। दोबारा से री इंटर मदर्स नेम में अपनी माँ का नाम आपको दर्ज करना है। इसके बाद नीचे आपको फादर्स नेम में पिता का नाम दर्ज करना है। री इंटर फादर्स नेम में भी पिताजी का दोबारा से नाम दर्ज कर देना है। अब नीचे कहेगा डेट ऑफ बर्थ, जो भी डेट ऑफ बर्थ आपके मार्कशीट पे हो वही डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ पे दर्ज करेंगे। दर्ज करने के लिए आपको कैलेंडर का एक आइकन दिखेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे और इस कैलेंडर में से अपने डेट ऑफ बर्थ को आप सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद दोबारा से आपको अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे दर्ज कर देना है। जैसे ही आप डेट ऑफ बर्थ दर्ज करेंगे तो आगे देखेंगे कि आपका करंट एज यहाँ पर दिखाई पड़ जाएगा। करंट एज में कहता है कि 17 वर्ष के ऊपर जिनका उम्र पूर चुका है सिर्फ वही लोग डीएलएड फॉर्म भर सकते हैं। अगर 17 वर्ष से आपका 2 से 4 दिन भी कम रहेगा तो फिर आप इस डीएलएड एप्लीकेशन को फिल नहीं कर पाएंगे।
नीचे कहेगा आपको जेंडर, तो जेंडर पर क्लिक करके आप अपने जेंडर को सिलेक्ट करेंगे। दोबारा से फिर आपको जेंडर पर क्लिक करके जेंडर को सिलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पे कहेगा are you a domicile of Bihar state, क्या आप बिहार राज्य के निवासी हैं? अगर हैं तो यस करेंगे। अगर आप बाहर, अगर आप कहीं बाहरी के निवासी हैं, बिहार राज्य से बाहर के हैं, तो आप इसे नो कर देंगे। नो अगर करेंगे तो इस केस में आपको यहाँ पर देखें तो आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट अपलोड करने का ऑप्शन शो नहीं करेगा। लेकिन अगर आप बिहार के निवासी हैं तो फिर यहाँ पे आपको अपना डोमिसाइल सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा। अपलोड पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट जहां भी होगा, आप डोमिसाइल सर्टिफिकेट को यहाँ पे सिलेक्ट करके ओपन पर क्लिक करेंगे तो आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट यहाँ पर देख लीजिए अपलोड हो जाएगा। अब यहाँ पे कैटेगरी पर क्लिक करके आपको अपना कैटेगरी को सिलेक्ट कर लेना है। आप किस जाति से बिलोंग्स करते हैं, general, EWS, EBC, BC, SC, ST, आप अपने हिसाब से इसे सिलेक्ट करेंगे। Re enter category of candidate पर क्लिक करके फिर से आपको अपने कैटेगरी को सिलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पे कहेगा do you belong to differently able category, क्या अगर आप विकलांग हैं तो आप इसे यस करेंगे। अगर आप इसे यस करेंगे तो यहाँ पे पूछेगा आप किस तरह की विकलांगता है आपके अंदर, उसके बाद आपको विकलांग सर्टिफिकेट को अपलोड करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप विकलांग नहीं है तो आप इसे नो कर देंगे। अब यहाँ पे कहेगा कि क्या आप किसी भी सर्विसमैन के बेटा या बेटी हैं, रिटायर या डिसीज या एक्स डिफेंस पर्सनल के अगर आप उनके पुत्र या पुत्री हैं तो फिर आपको इसे यस करना है। अगर नहीं है तो आप इसे नो कर देंगे। आपको दोबारा से फिर इसे यस या नो करना होगा। अब यहाँ पे कहेगा have you studied Urdu subject at ten plus two level, अगर आपने टेन प्लस टू लेवल पर उर्दू सब्जेक्ट से पढ़ाई की है तो आप इसे यस करेंगे, अन्यथा आप इसे नो कर देंगे। दोबारा से सेम क्वेश्चन रहेगा, आप फिर इसे यस या नो करेंगे। फैकल्टी में पूछेगा कि अगर आप ट्वेल्थ पास कर चुके हैं तो आपने जो ट्वेल्थ पास किया वो साइंस से किया है, आर्ट्स से किया है कि कॉमर्स से किया है, आप उसे सिलेक्ट करेंगे। और अगर अभी आपने मैट्रिक पास किया है और ट्वेल्थ का आप एग्जामिनेशन देने वाले हैं या इस बार आपने ट्वेल्थ का एग्जाम दिया है तो आपने किस फैकल्टी से एग्जाम दिया है, साइंस से, आर्ट्स से कि कॉमर्स से, आप उसे सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे फिर से आपको री इंटर फैकल्टी का ऑप्शन देखने को मिलेगा। री इंटर फैकल्टी में फिर से आपको अपने फैकल्टी को सिलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पे कहेगा वेदर इंटरमीडिएट एग्जाम पास, क्या आपने इंटरमीडिएट एग्जाम पास कर लिया है? अगर आपने पास किया है तो यस करेंगे, अगर पास नहीं किया है तो आप इसे नो कर देंगे। अब यहाँ पे कहेगा वेदर इंटरमीडिएट एग्जाम अपेयरिंग, क्या अभी आप इंटरमीडिएट एग्जाम का अपेयरिंग में हैं तो आप इसे यस करेंगे। अब यहाँ पर देख लीजिए नीचे आपको शैक्षणिक योग्यता का ऑप्शन आ जाएगा, जो कि यहाँ पर आप देखें तो सिर्फ मैट्रिक का आ रहा है, क्योंकि मैंने यहाँ पर दिया है कि अभी हमने इंटर का एग्जाम पास नहीं किया है। अगर आप इसे यस करेंगे तो इस केस में देखिए आपसे इंटरमीडिएट की भी सारी इंफॉर्मेशन पूछी जाएगी। तो मेरे केस में ये नो है तो मैंने इसे नो कर दिया। अब यहाँ पे आपसे पूछेगा कि मैट्रिक आपने किस बोर्ड से पास किया है, उसमें आपका रोल नंबर कितना था, रोल कोड क्या था, उसके बाद किस ईयर आपने पास किया, मार्क्स आपको कितना आया, किस डिवीजन से आपने पास किया और आपका परसेंटेज कितना रहा। इसके बाद जाके अपलोड डॉक्यूमेंट्स का आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक करके अपने मार्कशीट को यहाँ पे अपलोड करेंगे।
मार्कशीट जो अपलोड करेंगे इस बात का आप ध्यान रखेंगे कि मार्कशीट आपका पीडीएफ में होना चाहिए, तभी जाकर आपका मार्कशीट यहाँ पे अपलोड हो पाएगा। यहाँ पर देख लीजिए हमारा मार्कशीट अपलोड हो चुका है। अब यहाँ पे नीचे आपसे फिल एड्रेस का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ एड्रेस में आपको अपना एड पोस्ट, डिस्ट्रिक्ट, पंचायत और वार्ड नंबर फिल कर देना है। फिर नीचे आपको डिस्ट्रिक्ट टाइप करना है, स्टेट टाइप कर देना है और पिन कोड को दर्ज कर देना है। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और करंट एड्रेस सेम है तो बस आप इस चेक बॉक्स को इनेबल करेंगे तो दोनों दोनों पता ऑटोमेटिक यहाँ पे फिल हो जाएगा। पेज को नीचे करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे कि आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी पहले से फिल रहेगा। आपको अपना आधार संख्या यहाँ पे दर्ज कर देना है। आधार संख्या दर्ज करने के बाद नीचे आप देखेंगे तो रेड कलर में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा आधार डिक्लेरेशन का। अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है या आपका अभी तक आधार कार्ड नहीं बना है या आपका आधार संख्या ही इशू नहीं हुआ है तो फिर आप इस चेक बॉक्स को इनेबल करेंगे। इनेबल करने से यह पता चल जाएगा कि आपका आधार कार्ड आपके पास अभी इशू नहीं किया गया है। लेकिन मेरे केस में आधार कार्ड है तो मैं इसे अभी इनेबल नहीं करूंगा, इसे छोड़ दूंगा। अब यहाँ पे कहेगा अपलोड फोटो, तो फोटो आपको 20 केबी से लेकर 100 केबी तक का फोटो यहाँ पे अपलोड करना है। इसके बाद जाके यहाँ पे कहेगा सिग्नेचर, तो यहाँ पर भी आपको अपना एक सिग्नेचर अपलोड करना है जिसकी साइज 10 केबी से 20 केबी तक की होनी चाहिए। फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के बाद यहाँ आपको एक सेव का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक इसके बाद यहाँ पर देख लीजिए एप्लीकेशन सबमिटेड सक्सेसफुली आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ आपको एक प्रीव्यू का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अब जैसे आप प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे तो आपने जो आवेदन फिल किया है उस आवेदन का आपके सामने में फॉर्म ओपन हो जाएगा। अब फॉर्म को बारीकी से देख लीजिए कि कहीं कुछ आपने गलती तो नहीं भर दिया है। अगर सारी चीजें सही है तो यहाँ पर देख लीजिए आपको एक प्रिंट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप प्रिंट पर क्लिक करके एक्नॉलेजमेंट स्लिप को यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ पे पीडीएफ में इसे सेव करके रख लेते हैं। अब जैसे ही आपका एक्नॉलेजमेंट स्लिप यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा तो फिर यहाँ पर देख लीजिए आपको एक पे का ऑप्शन देखने को मिलता है। इससे पहले आपको एडिट डिटेल्स का भी ऑप्शन मिल जाता है। अगर आपने जो चीज़ फिल की है उसमें कुछ गलती रह गई है तो आप एडिट डिटेल्स पर क्लिक करके आप इसे एडिट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपकी सारी चीज़ें सही है तो आप बस पे पर क्लिक करेंगे। पे पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको आएगा पे भी सब पैसा, आप इस पर क्लिक करेंगे जहां पर कि आपको नौ सौ साठ रुपये पेमेंट करने होंगे यहाँ पे डीएलएड फॉर्म को फिल करने के लिए। आप जैसे ही पे सब पैसा पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने में एक पेज ओपन हो जाएगा जहां पर कि आप credit card, UPI, scan QR code, net banking की सहायता से पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद आप जो है अपना पेमेंट प्रूफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप लोग घर बैठे हुए bihar deled परीक्षा फॉर्म के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। धन्यवाद।